असलाम अलेकुम फ्रेंड्स, I'm your host and you're watching Fragrance Files, so आज जास फ्रेंड्स का हम रिविव करेंगे, उसका नाम है Cuban Tobacco by 11, 100 ml के juice हैसमें और EDP concentration हैं कुछ इस तरह के box और packing में आती है and it's made in Saudi Arabia, so box को ओपन कर लेते हैं और देखते हैं और बॉल के स्टैप कियें लवर्न एक Saudi Arabian based niche fragrance house है और इस house के honor खाले दल मफदल ने अपने बाकी भाईयों के साथ मिल कर 2020 में इस house की शुरुआत की थी ये house भी national day आने पर कुछ limited editions launch करते हैं जैसे के 92 Levern जो के King Tobacco by 11 का एक limited edition variant था और limited edition का मतलब ये है कि company ने उस fragrance को limited quantity में त्यार किया जैसे के 300, 500 या maximum 1000 bottles और अगर आप 92 Levern की bottle पर देखेंगे तो Arabी जबान में 92 national day साफ साफ mention है और आज भी YouTube पर Levern house की सबसे ज़्यादा fragrances के review इसी channel पर मौझूद है और साथ ही पाकिस्तान में सबसे पहले इस fragrance house को fragrance files ने introduce किया था और इस house की fragrances की reviews मैं उस वक्से share कर रहा हूँ जब लोग Levern को Levern नी कहा करते थे और इस नीश house की fragrances की खुबी ये है कि जिस किसी ने भी इस house की अगर सिर्फ एक fragrance भी experience की हो तो वो मजीद इस house की और fragrances भी explore करेगा ओके सो हेस दा बाटल बाटल की looks और shape अपने दूसरे 100 ml flanker से मिलती चुलती है जिस color में difference है बहुत ही ज़्यादा खुबसूरत सी black color की बाटल है जिस पर golden combination के साथ name और logo है उसके लावा बाटल पर कहीं कुछ mention नहीं है एक light weight plastic का cap है इसका जो के खुबसूरत marble की look देता है मगरी caps नक्फिट नहीं है तो चैप की मदद से आप बाटल को नहीं उठा सकते हैं वैसे तो इस house की बहुत सारी fragrances हैं वो भी आपको इस चैनल पर 11 की एक organized playlist में देखने को मिल जाएंगे तो इसके notes के बारे में बात कर लेते हैं इसके top notes में incense और cedar wood है middle notes में tobacco और vetiver है और base notes में cashmere wood और amber है और अब बता देता हूं के खुश्बुक इस type की है इसका first impression कुछ इस तरह कहा है कि जैसी आप इसको spray करेंगे तो इसके शुरुआत में आपको एक smoky incense के note के साथ बहुत ही मामूली से sweet note, dry woody note और थोड़े से spicy notes feel होंगे तीन से चार मिनट के बाद ये fragrance मजीद dark और smoky हो जाती है और इस phase में आपको dry woody note, dry leaves और कुछ green herbal notes के साथ वैटीवर, थोड़े से tobacco leaves और हलका सा ऊथ का note भी feel होगा एक घंटा गुजरने के बाद इस fragrance में एक नया twist आता है और इस phase में आपको smoky और dry woody notes के साथ dry tobacco, coffee beans, ऊथ और एक strong, dark और spicy cannabis का note feel होगा और अपने dry down में आकर इस fragrance में सिर्फ cannabis और ऊथ कनोड फील होगा तो ये कुछ इस type की fragrance है ये fragrance एक strong, woody, smoky थोड़ी बहुत spicy, warm, mysterious tobacco और ऊथ बेस fragrance है इस fragrance का review मैं पिछले दो हफतों से postpone किये जा रहा था और उसके पीछे reason ये थी कि इस fragrance को लेकर मेरे friend circle में काफी detail में discussion चल रही थी और सबकी अपनी अपनी राय थी जिसके बारे में हम आगे चल के बात करेंगे overall ये एक bad boy type की fragrance है जो के beginners और fresh perfume lovers के लिए बिलकुल नहीं है और इस fragrance का level सिर्फ वही लोग समझ सकते हैं जो के fragrances के खेल में sweet, fruity, floral या fresh fragrances से जैसे के terry dehermas जो के एक strong vetiver based fragrance है और beyond the pashthoon summer जिसमें कुछ ऐसे unique notes है जो के शायद आपको मजाख लगे जैसे के cannabis, poppy और naswar age की बात कर लेते हैं ये fragrance एक dark, mysterious और smoky masculine fragrance है so I think 25 से 30 plus किसी भी age के males इसे wear कर सकते हैं weather की बात कर लेते हैं ये एक fall और winter based fragrance है मगर आप इसे extreme summers के इलावा किसी भी मौसम में easily wear कर सकते हैं और personally मुझे ये fragrance दिन से जादा शाम या रात में अच्छी लगती है आप इसे indoor और outdoor में wear कर सकते हैं ये fragrance office environment या college boys के लिए नहीं है और आप इसे किसी भी night occasion और parties में wear कर सकते हैं performance की बात कर लेते हैं तीन से चार घंटों के करीब इसकी एक heavy projection है और शुरुआत के 2 से धाई गंटा एक आम लैंड से थोड़ा से जादा इसका स्याश है और 10 से 12 घंटों के करीब इसकी कपड़ों पर lasting है प्राइस की बात कर लेते हैं आज की date में जिस date को ये video upload कर रहा हूं इसकी 100 ml की price 15,000 रुपे से लेके 16,000 रुपे की बीच है और अगर इस fragrance को एक नाम देना हो तो मैं the dark soul नाम दूँगा इस rating दे रहेते हैं send profile को मैं दूँगा 8.5 out of 10 presentation को मैं दूँगा 9.5 out of 10 projection को मैं दूँगा 9 out of 10 lasting को मैं दूँगा 9.5 out of 10 और price को मैं दूँगा 9 out of 10 और अब बात कर लेते हैं कि ये fragrance किस का clone ये किस से similar है तो बात वहीं से शुरू करते हैं कि इस fragrance को लेकर मेरे friends की बीच में काफी बहस चली और finally जब उनमें से तीन friends मेरी बात पे एगरी हुए तब जाकर इस fragrance का review शेयर कर रहा हूँ क्योंकि उनमें से एक friend ने fragrantica.com पर देख कर कहा था कि ये fragrance टेराउनी का clone है और अब तक वो इस बात से नहीं हटे और कई बार ऐसा होता है कि fragrantica.com पर fragrances के notes या clones घलत mention होते हैं तो क्योंकि मैंने अब तक तेराउनी ट्राइ नहीं की मगर इतना जरूर जानता हूँ कि उस fragrance में cannabis का note नहीं है मगर इस fragrance में मिट से लेके dry down तक cannabis का एक proper note है जो कि बिल्कुल black अफगानों की feel देती है तो मेरी nose के मताबिक ये fragrance black अफगानों से inspired है और जैसा कि मैंने आपको शुरू में बताया कि black अफगानों के लिए एक बहुत मशूर बात ये है कि वो Bollywood के film star संजिदत का signature scent है क्योंकि black अफगानों में अशीश का एक prominent और raw farm का note है और आप सब समझ गए होंगे कि उन्हें ये fragrance इतनी ज़्यादा पसंद क्यों है और मेरी एक बात जिस पर आप सब users भी agree करेंगे वो ये है कि इस house ने अपनी तमाम fragrance में smoke या incense का note शामिल किया है और अपनी ज़्यादातर fresh fragrance में बिर्च का note एड़ किया है तो आप बात कर लिते हैं इस fragrance की और इसमें मौझूद के नोट की और अक्सर लोग समझते हैं कि कैनेबिस का note भांग से similar है और मेरे ख्याल से एक कुछ ही हद तक दुरस्त है और अक्सर लोग इसे गांजा यानि के wheat या marioana भी कहते हैं उससे भी compare करते हैं और अक्सर लोग इसे हशीश या चरस के साथ भी compare करते हैं तो इसके note को समझने के लिए हमें ये समझना होगा कि भांग, चरस, हशीश और गांजा में डिफरेंस क्या है भांग जो के कैनेबिस के seeds और पतों की मदद से बनाई जाती है और बास दाफा कुछ religious festivals में उसे use किया जाता है और दूद के साथ मिलाकर पीने पर manpower booster भी माना जाता है चरस, जिसे कैनेबिस concentrate भी का जाता है कैनेबिस की एक ऐसी form है जिसे कैनेबिस के जिन्दा, ताजा और fresh पतों को handmade यानि के हातों की मदद से रब करकर के बहुत मेनस से बनाया जाता है जबके हशीश को, कैनेबिस plant के dry और मुझायवे पतों को handmade यानि के हातों की मदद से रब करके बहुत मेनस से बनाया जाता है गांजा यानि के weed, जो के भांग से भी ज़ादा एक strong और psycho active drug है जिसे मारिवाना भी कहते हैं ये तमाम नशे इनसानी जिसम में नुकसानात के साथ-साथ इनकी addiction भी increase करते हैं और साथ ही brain और hormones के उन हिस्सों को trigger करते हैं जिनकी वज़ा से लोग इनका addict होते हैं जैसे कि adrenaline hormone को trigger करना जिसे कई बार इनसान super human में convert हो जाता है और ऐसी physical ये mental activities कर जाता है जो कि एक आम आदमी के लिए possible ना हो कई बार इनका असर हमारे reflexes, thinking और बास दफ़ा vision पर भी होता है जिसकी वज़ा से नजर ना आने वाली चीज़ों से भी मुलाकात हो जाती है ज्यादा तर cheap fragrances में dry leaves और dry woody accords को शामिल करके cannabis की note की feel create की जाती है मगर नीश और high quality fragrances में cannabis flower essential oil या hemp essential oil की मदद से fragrances में इस note को शामिल किया जाता है और कई fragrances में इस note को hemp और कुछ fragrances में हशीश या सिर्फ cannabis बताया जाता है हालाँ के hemp और cannabis दो अलग-अलग plants है मगर ये दोनों एक ही plant species से belong करते है मगर इस cannabis plant की निजबत hemp plant में THC यानि के tetrahydrocanabinol जो के crystalline compound और cannabis का एक active ingredient है और ऐसा भी नहीं कि cannabis या hemp सिर्फ नशों के लिए यूज़ किया जाता हो hemp और cannabis के plants vitamin E source की वज़ा से medicines, cosmetics, skin और beauty products में भी यूज़ किया जाता है और ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि fragrances में हशीश या cannabis का note चरस, भांग या किसी नशावर चीज़ से मिलता जुलता हो और fragrances में cannabis का note cannabis plant की एक raw form है जो के hemp या cannabis plant के resin से steam distillation के थूँ हासल किया जाता है और fragrances में इससे किसी भी किसम का नशा या headache feel नहीं होता और fragrances में ये note feel करने पर dry woody, थोड़ा सा herbal, spicy और dry leaves की feel देता है और मज़े की बात ये है कि fragrances में cannabis का note बहुत जादा attractive, unique, mysterious और एक compliment magnet थाबित होता है आप में से वो friends जो कि dark और mysterious fragrances पसंद करते हैं इस fragrance को consider कर सकते हैं और आप में से वो friends जिन्होंने original black आफगानों या उससे inspired fragrances ट्राय की हों तो उन्हें ये fragrance जबर पसंद आएगी So that's it for today, I hope you like this video अगर आप इस वीडियो को first time देख रहे हैं तो वीडियो को like करें, channel subscribe करें मेरा काम पसंद आए तो आगे शेयर करें मैं मिलूँगा एक नए वीडियो में अपना ख्यार रखेगा and keep smelling awesome अलाहाफिस